अंग्रेजों के समय में जाति और समुदायों के नाम पर बनी तमाम रेजिमेंट भारतीय सेना में अभी भी मौजूद है, लेकिन चमार रेजिमेंट को भंग कर दिया गया था। चमार रेजिमेंट भारतीय सेना में थी और उसका गौरवशाली इतिहास रहा है। वहीं अहीर रेजिमेंट तो नहीं है, लेकिन कई रेजिमेंट में अहीर कंपनियां हैं जिसमें सारी नियुक्तियां अहीरों की ही होती हैं। अहीर कंपनी ने भी खासकर उन्नीस सौ बासठ के भारत-चीन युद्ध के दौरान रेजांग ला की लड़ाई में अहम साहस और शौर्य का परिचय दिया था। नमस्कार, आपका स्वागत है Saral History यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं विनोद यादव और आज के वीडियो में हम चमार रेजिमेंट के इतिहास के बारे में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक Saral History यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और वीडियो को फटाफट लाइक करके शेयर कर दीजिए। चमार रेजिमेंट के इतिहास को देखें तो एक मार्च 1943 को मेरठ छावनी में ये रेजिमेंट स्थापित की गई थी। इससे पहले एक साल तक यह सेकंड पंजाब रेजिमेंट की 27वीं बटालियन के रूप में ट्रायल के तौर पर थी। 27वीं बटालियन में चमार जाति के जवान ही भर्ती किए गए थे। जब उन्होंने हथियारों की ट्रेनिंग और शारीरिक क्षमताओं में खुद को साबित कर दिया, तब विधिवत तौर पर स्वतंत्र तौर से चमार रेजिमेंट को स्थापित कर दिया गया। चमार रेजिमेंट तत्कालीन ब्रिटिश सरकार की उस नीति के तहत स्थापित की गई थी कि जिन समुदायों की सेना में कभी हिस्सेदारी नहीं रही, उन्हें भी सेना में शामिल किया जाए। इस रेजिमेंट के गठन के कुछ ही दिनों में दूसरा विश्व युद्ध तेज हो गया और उसका असर एशिया तक पहुंच गया। चमार रेजिमेंट को इसमें उतार दिया गया। उस समय दलितों की तीन रेजिमेंट ब्रिटिश इंडियन आर्मी में थी, महार रेजिमेंट, मजहबी और रामदसिया रेजिमेंट तथा चमार रेजिमेंट। दूसरे विश्व युद्ध में तीनों रेजिमेंट ने हिस्सा लिया था। चमार रेजिमेंट की फर्स्ट बटालियन को सबसे पहले गुवाहाटी भेजा गया। असम के बाद इस बटालियन को कोहिमा, इम्फाल और बर्मा की लड़ाइयों में तैनात किया गया था। दूसरे विश्व युद्ध में इसके कुल बयालीस जवान शहीद हुए। इन जवानों के नाम दिल्ली, इम्फाल, कोहिमा, रंगून आदि के जो युद्ध स्मारक बने हुए हैं उनमें दर्ज हैं। चमार रेजिमेंट के सात जवानों को विभिन्न वीरता पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। यही नहीं, इस रेजिमेंट की फर्स्ट बटालियन को battle honour of Kohima award भी मिला था। दूसरे विश्व युद्ध के बाद महार रेजिमेंट को तो बनाए रखा गया, वहीं मजहबी और रामदसिया रेजिमेंट का नाम बदलकर सिख लाइट इन्फेंट्री कर दिया गया था, लेकिन चमार रेजिमेंट को 1946 में भंग कर दिया गया। इस रेजिमेंट को भंग करने का काफ़ी विरोध हुआ और इसे फिर से बहाल करने के लिए आंदोलन शुरू हुए। रेजिमेंटल दफेदार जोगीराम जी के नेतृत्व में इसके 46 जवानों ने विद्रोह कर दिया और इसे बहाल करने के लिए आंदोलन करने के कारण उन्हें जेल की भी सजा हुई। इस रेजिमेंट के एक सैनिक चुन्नीलाल जी अभी तक जीवित हैं। पिछले कुछ साल में रेजिमेंटल दफादार जोगीराम जी और दफेदार धर्म सिंह जी की मृत्यु हो गई है।
तो दोस्तों, ये था चमार रेजिमेंट का इतिहास। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, आपसे फिर से एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आप पहली बार Saral History यूट्यूब चैनल का वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और फटाफट वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिए। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।